हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। अगर आपने permanent driving licence के लिए आवेदन किया था और आपने अपना टेस्ट पास कर लिया है और लेकिन आपको कई महीने हो चुके हैं आपका driving licence बाय पोस्ट आपके घर पर नहीं भेजा गया है, तो दोस्तों आप लोग अपने driving licence को कैसे track कर सकते हैं और साथ में ही आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपका driving licence कहाँ तक पहुँचा है, तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिलता है ड्राइवर्स लर्नर्स लाइसेंस, आप मोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ इस लिस्ट से अपने स्टेट को सिलेक्ट करेंगे। फिर दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जिसमें से आपको यहाँ पर चूज करना है कंप्लीट योर पेंडिंग एप्लीकेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे जो कि आपको फॉर्म फिल करते टाइम मिला होगा। फिर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ सिलेक्ट करेंगे, फिर आप इस कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर अगर आपको अभी तक आपका डीएल नंबर भी नहीं मिला है तो वो आपको यहाँ पर शो नहीं होगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पर डीएल नंबर मिल चुका है और उसके बाद भी आपका driving licence बाय पोस्ट आपके घर पर नहीं आया है तो इसके लिए दोस्तों आप यहाँ नीचे स्टेटस में देख सकते हैं, यहाँ पर इनका driving licence जो कि डिस्पैच कर दिया गया था और यहाँ पर लिखा आ रखा है लाइसेंस हैज़ बीन डिस्पैच्ड। यह लाइसेंस 2022 का है दोस्तों। इसके साथ में ही दोस्तों आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इनका डिस्पैच डेट शो हो रही है जो कि 7 अक्टूबर है और यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है डिस्पैच्ड थ्रू पोस्टल सर्विस और यहाँ पर एक ट्रैकिंग नंबर भी इनको दिया गया है। अगर दोस्तों आपको यहाँ पर ट्रैकिंग नंबर नहीं मिला है और आपका यहाँ पर अभी printing of DL in form 7 show कर रहा है और हो सकता है कुछ के स्टेटस में डीएल डिस्पैच बाय पोस्ट भी शो कर रहा हो, लेकिन आपको ट्रैकिंग नंबर नहीं मिला है, तो दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो दोस्तों उसके लिए आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह वेबसाइट उत्तर प्रदेश ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की है। यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन मिलता है कॉन्टैक्ट अस, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर उत्तर प्रदेश में driving licence tracking हेल्पलाइन के लिए एक इन्होंने नंबर दिया हुआ है। हर स्टेट में यह नंबर अलग-अलग हो सकता है और हो सकता है कुछ स्टेट में यह सुविधा ना हो। तो दोस्तों अगर आपको driving licence अपना track करना है, आपका नहीं आया है, तो आप इस नंबर पर कॉल करके एप्लीकेशन नंबर बता के अपना स्टेटस चेक कर पाएंगे। अगर दोस्तों आपको driving licence से रिलेटेड और कोई समस्या आ रही है तो उसका टोल फ्री नंबर यह आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। आप इस नंबर पर कॉल करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप परिवहन की वेबसाइट पर अपने driving licence के लिए शिकायत दर्ज करना चाहते हैं तो उसके लिए वीडियो मैंने बना रखी है, आप उस वीडियो को देखकर ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।